C TET Paper two.
वो दुनिया भर के जितने भी डाउट्स होते हैं आपके इस चीज़ को लेकर के, इस पर एक डिस्कशन करेंगे। पहले समझेंगे, अगर हम CTET क्रैक करने की बात कर रहे हैं या कोई भी फर्स्ट टाइम दे रहा है या बार बार देने पर नहीं होता, दस पंद्रह परसेंट से ज़्यादा रिजल्ट जाता नहीं है। सब आपको यही कहेंगे आसान है, मुश्किल है, बट रियलिटी यही है कि पेपर कैसा भी हो, दस पंद्रह परसेंट से ऊपर आज तक रिजल्ट गया नहीं है। तो वो अपने आप में मतलब बहुत ही एक चैलेंज बन जाता है। क्यों? अब इसके कई रीज़न हो सकते हैं, समझेंगे उसको क्या रीजंस हैं। सबसे पहला रीज़न मुझे लगता है कि हम सिलेबस नहीं जानते CTET का, या जिस तरीके से हमें समझना चाहिए क्वेश्चन पेपर्स को ठीक से नहीं देखते, जिसकी वजह से सिलेबस से अनभिज्ञ रह जाते हैं। CTET paper two की अगर बात करूं तो यहाँ चौदह साल तक के बच्चों को आप ध्यान में रखते हैं। तो अगर हम बात करें तो पेपर वन पेपर टू में एक चीज़ कॉमन है, जो तीन सब्जेक्ट हैं, सी डी पी यानी चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी यानी कि बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र, इंग्लिश इंग्लिश ये आपकी नाउन प्रोनाउन से हटके है थोड़ी सी, क्योंकि ये भी बहुत गलत फहमी होती है कि हम हिंदी इंग्लिश व्याकरण तो बड़ा अच्छा करके चले जाते हैं और व्याकरण CTET पूछता नहीं है, दो से तीन क्वेश्चन भी डायरेक्ट नहीं आते, वो भी पैसेज के थ्रू आ जाते हैं। पेडागॉजी इंपॉर्टेंट है, पंद्रह नंबर में तो आपकी पेडागॉजी आ जाएगी, मतलब आप पढ़ाएंगे कैसे इंग्लिश को, और दूसरा पंद्रह नंबर में आपके दो पैसेज आ जाएंगे, अनसीन पैसेज। हिंदी में भी सेम ही बात है, दो पैसेज और एक आपका जो पेडागॉजी है पंद्रह नंबर की वो। अब इन तीनों के लिए आप क्या करेंगे, नब्बे मार्क्स का पोर्शन है, तीस तीस नंबर के आपके हर एक सब्जेक्ट है। यहाँ पेपर टू में तीन सब्जेक्ट आपके कॉमन होते हैं, मतलब कि जो शुरू के तीन सब्जेक्ट हैं सी डी पी, इंग्लिश, हिंदी, ये सभी के लिए कॉमन होंगे, ठीक। मतलब नब्बे मार्क्स दोनों पेपर में कॉमन है, तो ऐसा नहीं है कि आप दोनों पेपर की तैयारी करेंगे तो अलग से तैयार करेंगे, ठीक। तो ये जो नब्बे मार्क्स हैं, आसानी से आप सिर्फ और सिर्फ वीडियोस भी देख रहे हैं यहाँ let's learn पर, आप बेहतर करेंगे, सिर्फ एवरेज नहीं, बहुत बेहतर करेंगे। अब पेपर टू में S S T and science and maths आता है सिक्सटी मार्क्स में। एस एस टी जो सोशल साइंस जिनका बैकग्राउंड रहा है, यानी जो आपका ह्यूमैनिटीज, और साइंस एंड मैथ्स जो बी एस सी वगैरह जिन्होंने किया हुआ होगा, ठीक। तो इसके लिए प्योर आप एनसीईआरटीज फॉलो कर सकते हैं या कोई भी एक refresher book, but N C E R Ts से ऊपर कुछ नहीं है। तो आपको एनसीईआरटी पढ़नी है पेपर टू वालों को सिक्स्थ टू एट्थ वाली, पेपर वन वाले अवॉइड कर सकते हैं। सिक्स्थ टू एट्थ की एनसीईआरटी, एसएसटी यदि आपका सब्जेक्ट है तो सारी हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, और साइंस एंड मैथ्स है तो फिर साइंस एंड मैथ्स, और प्रीवियस पेपर। दूसरा कुछ करने की सोचने की जरूरत ही नहीं है। एनसीईआरटी ले आइए, बहुत सस्ती भी आती है और बेहतर कंटेंट है, आपको आगे केवीएस वगैरह में भी काम आएगी। तो वो आप एनसीईआरटी लेकर के आएंगे और आराम से उसको समझेंगे और पुराने पेपर लगाएंगे। कोई भी एक प्रीवियस पेपर ले लीजिए। आर गुप्ता मैं सजेस्ट इसलिए करती हूँ क्योंकि इसमें एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा बेहतर दे दिया जाता है। बाकी आप अरिहंत लीजिए, कुछ भी लीजिए, बट एक बात को ध्यान में रखना, वो कंबाइंड जो मोटी मोटी बुक्स आती है ना जिसमें सारे सब्जेक्ट्स दिए हुए होते हैं, उसको अवॉइड कीजिएगा, कोई काम की नहीं होती। एक तो साइकोलॉजिकली भी आपका मन नहीं करेगा इतनी मोटी किताब पढ़ने का, आपको लगता ही है कि एक किताब है, और कॉन्टेंट भी मैंने तो नहीं देखा किसी भी एक कंप्लीट बुक में बहुत अच्छा कॉन्टेंट दिया हुआ हो। तो अगर बुक्स की तरफ जा रहे हैं तो अलग अलग सब्जेक्ट की अलग अलग बुक्स फॉलो कीजिए।
और बहुत ज़्यादा बुक्स की ज़रूरत नहीं पड़ती यदि आप एन सी ई आर टी follow कर रहे हैं। CTET के सिलेबस से बाहर मत पढ़िए, कोशिश कीजिए कोई भी पोथी मत उठा लीजिए, मतलब कोई मोटी सी किताब जिसमें पूरा डिटेल्ड हो, जरूरत नहीं है आपको, सिर्फ सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ लेंगे। कोई भी किताब उठा के, सिर्फ अपनी या कोई भी नहीं, मतलब कोई भी बुक, जो बुक आपके पास है वो बेस्ट है, बस पुराने पेपर जरूर ले लीजिएगा। उसमें क्या होगा आपके, जैसे यही है, अब इससे टेस्ट सीरीज का जिनका इशू रहता है, इसमें पांच प्रैक्टिस सेट हैं और सारे पुराने पेपर हैं, ठीक, तो उस केस में आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। आप जैसे सेक्शन वाइज सॉल्व करते हैं आपको समझ में आने लगता है कि क्वेश्चंस पूछे किस तरीके से जाते हैं। सेशन पसंद आया हो लाइक कीजिएगा, कोई भी अगर क्वेरी रहती हो तो भी बता दीजिएगा कमेंट करके।